2024 चुनाव से पहले ही देश में UCC पर राजनीति उबाल पर है और ऐसे में अनेक तरह के आरोप प्रत्यारोप के बीच में अभी हमारे साथ मौजूद हैं भाजपा सांसद Manoj Tiwari जी और इनसे बात करेंगे कि आखिर UCC को लेकर इतना बवाल क्यों हो रहा है। जब बात की जा रही है समान नागरिक संहिता की, इस देश के हर नागरिक के लिए एक ही कानून बनाने की, तो इस पर बवाल होने की पीछे की वजह क्या है? और सबसे पहला सवाल सर ओवैसी के बात को लेके कहेंगे। ओवैसी जी का कहना है कि ये जो समान नागरिक संहिता है, uniform civil code, भाजपा ये नहीं ला रही है, भाजपा हिंदू सिविल कोड लाने की कोशिश कर रही है UCC के बहाने।
देखिए, ओवैसी जी हर बार जब भी कोई नया कानून आता है ऐसे ही लोगों को भड़काते हैं। तीन तलाक आ रहा था तब भी ऐसे ही भड़का रहे थे। UCC का हिंदी अर्थ है समान नागरिक संहिता। अब भाई समान नागरिक सब नागरिक के लिए एक समान कानून हो, इसमें किसको ऐतराज होगा? आप देश के नागरिक हैं, आपको हमारे लिए अलग कानून हो, आपके लिए अलग कानून, ऐसा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो UCC इस देश की आवश्यकता है और इसमें किसी को भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। आप जिसको इंटरेस्ट लेना है उसमें जाकर के पढ़े, वो सब कुछ क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाएगा।
कांग्रेस एक और आरोप लगा रही है कि 9 साल से भाजपा सोई हुई थी, जैसे ही चुनाव नजदीक आया वैसे ही ये जाग गए हैं और फिर से मुद्दा ढूंढ रहे हैं कि कैसे हिंदू मुसलमान को अलग किया जाए और हिंदुओं को वोट बैंक को एक तरफा अपने पास लाया जाए। और उनका कहना है कि डूबती हुई कश्ती को बचाने के लिए UCC एकमात्र सहारा बच गई है।
देखिए, पिछले नौ साल से जिन घरों में पचपन साल शासन करके स्वयं राहुल गांधी पन्ने फाड़ते रहे और उनके बाबूजी, उनके नानी, दादी सब लोग मिले रहे, फिर भी लोग गरीबों के घर में शौचालय नहीं था तो बारह करोड़ घरों में शौचालय दिया गया। अड़तालीस करोड़ लोगों को, जहां राहुल गांधी जी के पिताजी कहा करते थे हम एक रुपया भेजते हैं तो पंद्रह पैसा पहुंचता है, तो उस व्यवस्था को ठीक करने के लिए अड़तालीस करोड़ को बैंक से जोड़ा गया। इन नौ सालों में न जाने जो गैस कनेक्शन चालीस हजार रुपया में ब्लैक करते थे, राहुल गांधी खुद खड़ा होकर के वो फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों को दिया गया घरों में। दस करोड़ लोगों को जो बेघर थे उनको चार करोड़ लोगों को घर दिया गया। ये करने में नौ साल लगा है, इसी में तीन सौ सत्तर हटाना पड़ा। तो ये लगातार सस्टेनेबल डेवलपमेंट है और अब अगली प्रक्रिया UCC है। राहुल गांधी को समझ में नहीं आएगा क्योंकि उनके, उनकी जो फ्रस्ट्रेशन है वो देश के गौरव को देख करके फ्रस्ट्रेट हो गए हैं। तो हमारे पास कोई दवाई नहीं है राहुल गांधी जी के लिए। आप चाहे आप गाली दीजिए राहुल जी या आप जो भी करना हो करिए, अगला कार्यक्रम UCC है और इस देश को UCC दे करके एक बहुत बड़ा कल्याण का कार्य होगा।
विपक्ष की दो बड़ी पार्टियां जो हैं वो UCC का समर्थन करते हुए नजर आ रही है, शिवसेना और आम आदमी पार्टी। दोनों का कहना है कि UCC से उन्हें कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन उनका ये भी कहना है क्योंकि भाजपा पर अब जनता भरोसा नहीं कर पाती है, इसलिए पहले UCC का ड्राफ्ट तैयार करे, स्वरूप दे, फिर जनता और तमाम लोगों के बीच में, विपक्षी पार्टियों के बीच में लाए, तब जाकर UCC को वो लागू करे, ऐसे जनता पर थोपे नहीं। ये समर्थन के साथ साथ उन्होंने शर्त भी रखा है।
अब देखिए, अरविंद केजरीवाल समर्थन करें या न करें कोई फर्क नहीं पड़ता। वो जिस तरह से, जिस तरह की हरकतें जनता के लिए किए हैं, मुझे लगता है हम तो उनको कहने भी नहीं जाएंगे कि आप समर्थन दो, आप जैसे भ्रष्ट व्यक्ति का हमें समर्थन चाहिए भी नहीं। लेकिन बाकी और जो लोग हैं जो इशू बेस्ड राजनीति करते हैं, वो स्वागत, उनका स्वागत है। और UCC के प्रति किसी को भ्रम नहीं फैलाना चाहिए। UCC इस देश की आवश्यकता है।
आखिरी सवाल, UCC लागू करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य बनने जा रहा है। पहली कदम उन्होंने उठा ली है, ड्राफ्ट तैयार कर दी गई है, कमेटी बैठा ली गई है, लेकिन ऐसे में क्या लगता है उत्तराखंड में जो ये प्रयोग किया जा रहा है UCC को लागू कर, करने की, तो इससे देश वालों को एक क्लियर मैसेज मिलेगा कि आखिर UCC क्या है, उनको समझने में आसानी होगी अगर वो उत्तराखंड के इस UCC मॉडल को देखेंगे तो?
निश्चित रूप से उत्तराखंड इसमें बहुत बड़ी लीड ले रहे हैं और UCC का जो भी अभी मंतव्य तैयार हुआ है उसके आधार पे बाकी राज्यों को भी बहुत आसानी होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये थे हमारे साथ Manoj Tiwari, भाजपा सांसद। इनका साफ कहना है कि 2024 चुनाव से पहले जो UCC की आ, का जो ऐलान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कर दिया है वो अब लागू होकर रहेगा, क्योंकि आज के समय में इस देश को UCC की बहुत ज़रूरत है। देश में कोई भी धर्म हो, कोई भी कानून हो, लेकिन वो हर नागरिक के लिए बराबर होगी। और ऐसे में इसको लेकर Manoj Tiwari जी क्या कर रहे थे ये आप तक हम लेकर आए हैं। फिलहाल तब तक के लिए बने रहे TNP News के साथ। कैमरा पर्सन कमल के साथ मैं आयुषी मिश्रा, दिल्ली।